या देवी सर्वभूतेषु शैलपुत्री रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी। navratri के नौ दिनों में माता के नौ रूपों की पूजा की जाती है। प्रत्येक दिवस माता के ही एक स्वरूप की पूजा अर्चना होती है। navratri के पहले दिन माता शैलपुत्री की पूजा की जाती है। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री रूप में उत्पन्न होने के कारण माता का नाम शैलपुत्री पड़ा। हिमालय को शिला भी कहा जाता है, इसलिए उन्हें शैलपुत्री कहा जाता है। माता शैलपुत्री हिमालय पर्वत की पुत्री थी, इसलिए माता को पार्वती भी कहा जाता है। कहा जाता है कि माँ शैलपुत्री का वास काशी नगरी वाराणसी में है। वहाँ शैलपुत्री का एक बेहद प्राचीन मंदिर है, जिसके बारे में मान्यता है कि यहाँ माँ शैलपुत्री के सिर्फ दर्शन करने से ही भक्तजनों का मनोकामना पूर्ण हो जाता है। माँ शैलपुत्री के बाएं हाथ में कमल और दाएं हाथ में त्रिशूल रहता है। माता शैलपुत्री का वाहन बैल यानी कि नंदी है। माता शैलपुत्री अत्यंत सौम्य स्वभाव की है। माँ शैलपुत्री को करुणा और ममता की देवी माना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माँ शैलपुत्री के चरणों में गाय का शुद्ध घी अर्पित करने से आरोग्य का आशीर्वाद मिलता है। चलिए अब हम माता शैलपुत्री की कथा सुनते हैं। ओम शैलपुत्री नमः। ये उस समय की बात है जब माता का जन्म राजा दक्ष की पुत्री सती के रूप में हुआ था और उनका विवाह भगवान शंकर से हुआ था। एक बार महर्षि भृगु ने एक सभा का आयोजन किया जिसमें उन्होंने सभी देवताओं और ऋषि मुनियों को आमंत्रित किया था। सभी देवता वहां पहुंचे, सभी ऋषि मुनि वहां पहुंचे, जिसमें भगवान विष्णु, ब्रह्मा जी और शंकर भगवान भी वहां पहुंचे थे। शंकर भगवान वहां पहुंचने के बाद ध्यान में बैठ गए। कुछ देर बाद राजा दक्ष भी वहां पहुंचे। राजा दक्ष के पहुंचते ही सभी ऋषि मुनि और सभी देवता उनके सम्मान में खड़े हो गए, लेकिन शंकर भगवान खड़े नहीं हुए। यह देखकर राजा दक्ष को बहुत क्रोध आया और उन्होंने उनको असभ्य कहकर संबोधित किया और राजा दक्ष ने भगवान शंकर को श्राप दिया, कोई भी यज्ञ का भाग भगवान शंकर को नहीं मिलेगा। यह सुनकर नंदी को भी क्रोध आया और उन्होंने राजा दक्ष को श्राप दे दिया कि राजा दक्ष, तुम्हें बहुत घमंड हो गया है, इसलिए मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम्हारा ये जो सिर है ये कट जाएगा और इस सिर पे अज का सिर लगेगा, यानी कि बकरे का सिर लगेगा। इसके बाद भगवान शंकर और नंदी और सभी गण वहां से प्रस्थान कर गए। उसके बाद राजा दक्ष अभी भी गुस्से में थे और उन्होंने अपने श्राप को फलीभूत करने के लिए उन्होंने एक बहुत बड़ा यज्ञ का अनुष्ठान किया, जिसमें उन्होंने सभी देवताओं को अपना अपना यज्ञ भाग प्राप्त करने के लिए निमंत्रित किया, किंतु शंकर जी को उन्होंने यज्ञ में निमंत्रित नहीं किया। माता सती को जब ये पता चला कि उनके पिता एक अत्यंत विशाल यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे हैं, वहां जाने के लिए उन्होंने मन बना लिया और उन्हें अपनी इच्छा भगवान शंकर को बताई। भगवान शंकर ने उनको बताया कि जहां आपको आमंत्रित नहीं किया जाता है वहां नहीं जाना चाहिए, लेकिन माता सती उनकी एक भी बात नहीं मानी, तो उनके बार बार कहने से शंकर भगवान ने उनको जाने की अनुमति दे दी। माता सती ने अपने पिता के घर पहुंच के देखा कि कोई भी उनसे सही से बात नहीं कर रहा था, कोई भी उनसे आदर प्रेम से बात नहीं कर रहा था, सारे लोग मुंह फेरे हुए थे। उसके बाद माता सती ने देखा कि इस यज्ञ में सभी देवताओं को अपना अपने यज्ञ का भाग मिलने के लिए निमंत्रित किया गया है, लेकिन शंकर भगवान को निमंत्रित नहीं किया गया है। यह देखकर माता सती को बहुत क्रोध आया और यह देखकर कि उनके पति का यहाँ तिरस्कार हो रहा है और दक्ष ने भी भगवान शंकर के प्रति कुछ अपमानजनक वचन भी कहे थे, यह सब देखकर सती का हृदय क्रोध से भर उठा और उन्होंने सोचा कि भगवान शंकर जी की बात ना मानकर यहाँ आकर मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। और उन्होंने अपने पति भगवान शंकर के इस अपमान को सह न सकी और उन्होंने उस रूप को उसी क्षण उन्होंने योगाग्नि द्वारा जलाकर भस्म कर दिया। जब भगवान शंकर को ये सभी घटना उनको जब पता चला तो उन्होंने अपने जटा से भगवान वीरभद्र को उत्पन्न किया और माता भद्रकाली के साथ उन्होंने वीरभद्र को भेजा कि जाओ और जाके राजा दक्ष का विनाश कर दो। तो वीरभद्र ने सभी को मारते हुए राजा दक्ष की सिर को धड़ से अलग कर दिया। उसके बाद राजा दक्ष की पत्नी ने भगवान शंकर का आह्वान किया और उन्हें उनसे प्रार्थना किया कि उनके पति को वापस जिंदा कर दे। फिर शंकर भगवान ने राजा दक्ष के धर पे अज का सिर यानी कि बकरे का सिर लगा के उनको जिंदा कर दिया और इस प्रकार नंदी का जो श्राप था वो फलीभूत हुआ वहां पे। और फिर शंकर भगवान ने माता सती के उस शव को उठाया और तांडव करने लगे, पूरी ब्रह्मांड में वो घूमने लगे ऐसे ही। यह देखकर सभी देवता लोग चिंतित हो गए। उसके बाद भगवान विष्णु के पास गए। भगवान विष्णु ने अपने चक्र से माता सती के शरीर के इक्यावन टुकड़े किए और वो सभी इक्यावन टुकड़े भारत में इक्यावन जगह पे गिरे, जहाँ पे शक्तिपीठ बना। माता शक्ति के ना होने से भगवान शंकर गहरे और अनंत काल तक के लिए ध्यान में चले गए और इस कारण पूरी सृष्टि पर प्रलय उत्पन्न होने लगा। इसी बीच तारकासुर अत्याचार उसने शुरू कर दिया। तारकासुर ने भगवान ब्रह्मा जी से वरदान मांगा कि मुझे सिर्फ भगवान शंकर और माता शक्ति का जो पुत्र हो, जो आगे जाके देवताओं का सेनापति बने, वही मुझे मार सके, ऐसा मुझे वरदान दीजिए। भगवान ब्रह्मा ने कुछ देर सोचने के बाद उन्होंने तथास्तु कह के अंतर्ध्यान हो गए। उसके बाद तारकासुर ऋषि मुनियों देवताओं पर अत्याचार करने लगा। यह देख देवताओं ने माता आदि शक्ति की पूजा की। माता आदि शक्ति प्रकट हुई। उन्होंने बोला कि मैं पर्वतराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लूंगी।
और उसके बाद राजा हिमालय का विवाह हुआ और माता ने पर्वतराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लिया और पर्वतराज हिमालय एक शिला है, इसलिए उनका नाम शैलपुत्री पड़ा। तो इस प्रकार माता शैलपुत्री का जन्म हुआ। शैलपुत्री के जन्म लेने के बाद जब उनका फिर से विवाह हुआ भगवान शंकर से, तब भगवान कार्तिकेय का जन्म हुआ और कार्तिकेय ने फिर तारकासुर का वध किया। तो इस प्रकार कार्तिकेय का जन्म और तारकासुर का वध के लिए माता शैलपुत्री का जन्म हुआ। तो यहाँ पर संपन्न होता है माता शैलपुत्री का कथा। आशा करता हूँ आपको यह कथा अच्छा लगा होगा। अगर आपको माता शैलपुत्री का कथा अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।